So hey guys, welcome back to my another video. मैं पल्लवी, पल्लवी के वॉइस में आप लोग का स्वागत है। तो जैसे मैंने सुबह में जो पूरी चैट वाली वीडियो डाली थी, nikku kamini alka का जो चैट वाला वीडियो था, तो उस पर बहुत लोग का ये रिएक्शन है कि देखो इसमें kamini ने कुछ वैसी बातें नहीं की थी, जिसमें मुझे बस एक ही चीज़ अटपटा लगा था, जो केस वाली बात था कि दहेज वाला केस वाला था, घरेलू प्रताड़ना वाला केस जो kamini लिखी थी, वही थोड़ा अटपटा था। बाकी मुझे भी kamini का और alka का कोई भी चैट उतना नहीं लगा, क्योंकि उस टाइम kamini का भी दिमाग ख़राब था। कोई भी अपना पर्सनल बात करता है अगर किसी से लगा। लेकिन यहाँ एक बात मैं बोली थी कि nikku और alka में इतना बवालबाजी होने के बाद, दो दो घंटे की लाइव होने के बाद, वीडियो एक दूसरे के बनाने के बाद, हर एक तरह से जलील करने के बाद ये लोग दोस्ती कैसे कर लिए। यहाँ तक कि कोर्ट की भी बात हो गई थी, लाख दो लाख करोड़ की बात आ गई थी ऊपर, alka के ऊपर nikku ने लगाया था। जैसे मेरा नहीं कहना ये बात, ये kamini ने भी बोली है कि कई करोड़ का उनके ऊपर जुर्माना तक nikku ने थोपा था। और लेकिन उसके बाद अगर nikku alka से दोस्ती करती तो ये चीज़ देखो अच्छी बात नहीं है। जहाँ पे इतनी बड़ी दरार हो जाए, मुंह से झगड़ा करना, थोड़ी बहुत लड़ाई झगड़ा होना एक बात समझ आती, लेकिन nikku और alka का बहुत ज़्यादा हो गया था। फिर भी nikku कैसे एक दूसरे को स्क्रीनशॉट भेज रही हैं, बातें कर रही हैं, वो चीज़ें देखो हजम नहीं। और जहाँ kamini का बात है, kamini का अलग मैटर था। kamini का पहली बार लड़ाई झगड़ा नहीं हुआ था। kamini अपना ए, मतलब nikku से हुआ, उसके बाद kamini दोस्ती की। तो देखो दोनों देवरानी जेठानी की भरपूर गलती है कि अगर उनसे झगड़ा हुआ तो वो दोस्त बन गए, उनसे झगड़ा हुआ तो वो दोस्त बन बन गई। तो इसमें कोई किसी को नहीं बोला जाएगा कि एक पॉइंट कोई किसी से कम है। इसी बीच निक्की ने एक बात बोला था कि सबका कहना था कि आपकी जेठानी नहीं गई, आप छोटी होके गांव चली गई, आपको उनको जाना चाहिए था, पूरे परिवार को पूजा में रहना चाहिए था। उसी बीच निक्की का वीडियो आता है। निक्की का ये कहना है कि देखो ये जो प्रॉपर्टी का काम था, जो हम लोग ज़मीन लिए ना, जो घर बनने का निक्की के ससुर का सपना था कि लेने का, घर बनवाने का, तो बोल रही हमारे पूरे परिवार का मर्जी से ये प्रॉपर्टी लिया गया और इस चीज़ को हम लोग किसी से भी नहीं छुपाए, सबको पता है कि ये ज़मीन लेना था। और रही बात मेरे आने का, तो हम लोग का कुछ भी डिसीजन नहीं था कि यहाँ पूजा होगा या कुछ होगा, बस हमको ये था कि आके प्रॉपर्टी लिखवाना है। और ये बहुत छोटी सी पूजा है, यहाँ पे जो जिसका ज़मीन था उन्होंने खुद बोला कि सावन का महीना चल रहा है, आप एक छोटी सी पूजा कर लो, वही हम कर रहे हैं। जब प्रॉपर पूजा होगा, ने भराई और सब जो चीज़ें होती है, गृह प्रवेश जो भी है, वो सब चीज़ में हमारी पूरी फैमिली आपको दिखेगी।
तो उस पर एक किसी का कमेंट था, उनका कहना था चलो मान लिया आपके पूरे परिवार को पता था, लेकिन जब बस जब बस प्रॉपर्टी वर्क पेपर वर्क था तो आपको जाने की क्या ज़रूरत थी, वो चीज़ें तो सुमित भी कर सकते थे, आप फिर क्यों गई जब आपकी जेठानी नहीं गई, घर पे भी तो काम रहता था। तो भाई सामने वाला नोटिस <laughs> बहुत करते हैं। और वहीं पे किसी का ये भी कहना है निक्की को मम्मी को लेके। अब देखो ये चीज़ तो देखो सारा सर गलत है, किसी के पीछे मैं बोलती हूँ देरानी जेठानी को घसीटे सही है, किसी के मायके वाले को घसीटना बहुत ही बड़ी गलती है। क्यों गलती है? जैसी मेरी माँ वैसी उनकी माँ, वैसे सबकी माँ, माँ माँ होती है। और निक्की kamini की माँ सब मतलब अच्छी लगती है, सीधी सादी। मुझे पता नहीं बहुत बुरा लगा इस कमेंट के बाद कि कहीं ना कहीं निक्की की मम्मी का नाम उछाला जा रहा है कि इसमें निक्की की मम्मी दिमाग लगा रही हैं, निक्की की माँ का सब गेम प्लान है। भाई उनका क्या गेम प्लान रहेगा, इस उम्र में इंसान गेम प्लान करेगा। कभी आ, आ, उनकी सासू माँ को कोई बोलता है कि ये बेटे में भेदभाव करती हैं और ये नौटंकी करती हैं, बहुत चैप्टर है, ये सा, ऐसा ऐसा शब्द लिख के जाते हैं। तो कभी-कभी मुझे लगता है लोग अपनी भड़ास निकाल लेते हैं। और एक बात, आज मैंने kamini का ब्लॉग देखा जिसमें kamini अपना दिनचर्या का पूजा वूजा करते नजर आई, तो उसमें किसी ने कहा था nikku इसलिए भाग के चली गई क्योंकि nikku का यहाँ का भी पूजा नहीं होता, वहाँ भी निक्की हाथ झुलाते हुए खड़ी रहती है, उससे कुछ होता नहीं, जिम्मेदारी वाला काम कोई नहीं कर सकती, उसको बस बोल दो घूमना, टहलना, कूदना, नाचना, शॉपिंग करना, ये सब सारी चीज़ें हाँ होती है। तो उस पर बहुत लोग का था हाँ तुम बिल्कुल सही बोल रही हो, निक्की को बस सहानुभूति चाहिए, प्राउड मोमेंट चाहिए, मैंने प्राउड फील करवाया, आंसू आ गए, खुशी के आंसू, ये सब चीज़ें जैसे nikku बोल देती है ना कि प्राउड मोमेंट हमारे लिए बहुत था, तो उस पर निक्की का सब मजाक उड़ाते नजर आए। वहीं पे आ, किसी का ये भी कहना था कि निक्की को बस सिंपैथी चाहिए सबसे कि हाँ मैं अपने सास के साथ चिपकी हूँ। तो यहाँ पे kamini ने अपना पूजा पाठ दिखाया और निक kamini ने एक शब्द बोला, मुझे नहीं लगता कि controversy कहीं से भी ख़त्म होने वाली है। नहीं तो साम उधर की निक्की जब बोल रही है कि भाई सबको पता है हमारे घर का कि जो हम लिए हैं ज़मीन, तो उस पर kamini से अगर कोई कमेंट करके पूछ रहा है कि भाई आप दी क्यों नहीं गई, तो या kamini उसका रिप्लाई ही नहीं करती, या kamini बोल देती भाई हमको पता है, लेकिन kamini ने साफ बोल दिया भाई जिसके ब्लॉग में दिखाया जा रहा है जो चीज़ उससे ही सवाल करो, मेरे ब्लॉग में वो सब चीज़ें नहीं दिखा रही है और मैं नहीं बता सकती कि मुझे पता था कि नहीं पता था। अगर ये सब चीज़ें अगर मैं बोलूँ इस सब चीज़ों से रिलेटेड तो मैं जवाब दे सकती हूँ, और जहाँ सच में लगेगा कि मुझे जवाब देना ही पड़ेगा कि मुझे पता था मैं क्यों नहीं गई, तो मैं सारी चीज़ों का जवाब दे सकूँगी। और निक्की का आज का ब्लॉग देखिए, जिसमें निक्कू साहब बोल रही है कि मुझे कितना भी कोई controversy में घसीटने की कोशिश करे आ, लेकिन मैं controversy में नहीं पड़ने वाली, क्योंकि मुझे कोई अच्छा बोले बुरा बोले जो भी बोले उसका मुंह है बोले, लेकिन मैं किसी के भी बारे में नहीं बोलना चाहूँगी। तो यहाँ हो गया है खिचड़ी। और एक बात था कि जैसे अजीत को सब बोले थे कि वो बोली थी काम alka जी बोली थी कि अजीत बोले थे निक्की को कि मरने वाली बात, तो उस पर अजीत ने कल ये भी बोला था देखो हम किसी को मरने जीने की बात बिल्कुल भी नहीं बोले थे, ये सरासर झूठ बात है। तो देखो इनकी जो फैमिली का मैटर है ना, मुझे नहीं लग रहा वो ख़त्म हो रहा है। लेकिन हाँ, मैं एक बात बोलना चाहूँगी ऑडियंस को, देवरानी जेठानी nikku सुमित का सबको बोलो जो बोलना है, लेकिन उनकी मम्मी को मत बोलो यार। उनकी मम्मी का मुझे नहीं लगता इस सब चीज़ों से लेना देना है, क्योंकि निक्की इस बात पे जवाब दे चुकी है भाई कि मुझे किसी के कहने से कुछ नहीं हो जाएगा। उनकी मम्मी को जो लेके बातें उठ रही हैं कि किसी के कुछ कहने से नहीं होगा, जो सच है वो होगा। और एक बात बहुत मज़ेदार, किसी ने बोला कि आप तो बोली गांव आके साड़ी लिए, क्योंकि निक्की बोलते नजर आई कि बहुत गांव में बहुत महंगी चीज़ें होती हैं। और एक चीज़ हाँ, जैसे सब बोलते हैं ना गांव में सस्ता ही रहता है, सब अच्छा, सब सस्ता सस्ता रहता है, कोई खर्चा नहीं रहता। भाई निक्की भी बोल रही गांव में बहुत महंगी चीज़ें मिलती है, तो निक्की वहीं से साड़ी लेके पहनी थी पीली कलर की, तो उस पर सब बोल रहा अच्छा गांव से आप साड़ी ली थी, आपका इतना जल्दी ब्लाउज भी सिल गया। तो निक्की बोली मैंने कब बोला कि ब्लाउज सिल गया। तो भाई देखो बहुत छोटी छोटी बारीकी चीज़ें को ये जो सब्सक्राइबर रहते ना देखते उतना तो हम लोग भी ध्यान से नहीं देख पाते भाई कि सामने वाला कर क्या रहा है क्या नहीं कर रहा है। अभी ये देखना वाला चीज़ है कि alka जी अब क्या लेके आती हैं। मुझे नहीं लगता कि ये यूट्यूब का सबसे बड़ा controversy होने वाला है। और किसी ने nikku को एक कमेंट किया था कि तुम्हारे वजह से kamini बदनाम हो रही, तुम्हारे वजह से controversy हो रही है। तो nikku ने देखो बहुत अच्छा जवाब दिया। nikku ने कहा जो मेरे साथ हुआ था उसका कौन जिम्मेदार है। देखो बहुत सही बात बोली। तो किसी के ऊपर किसी का प्रॉब्लम नहीं थोपना चाहिए। ये सब चीज़ें ऐसे चलती ही रहेंगी जब तक ये लोग बैठ के घर में आपस में बात नहीं करेंगे, एक दूसरे का नहीं समझेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। वीडियो पसंद आए जरूर चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। बाय बाय।